नमस्कार, The Nagari News के सेहतनामा कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूँ आदित्य आत्रे। आज हमारे साथ हैं sms अस्पताल के अतिरिक्त अधीक्षक और दंत रोग विशेषज्ञ doctor प्रदीप शर्मा। दांतों से संबंधित जो बीमारियाँ हैं या oral से संबंधित जो बीमारियाँ हैं, आमतौर पर आजकल आम होने लगी है और oral संबंधित जब बीमारी किसी व्यक्ति में हो जाती है तो शरीर के जो अन्य अंग हैं उनको भी वो इफेक्ट करने लगती है। बहरहाल तमाम तरह की जो चर्चाएँ हैं oral से संबंधित, किस तरह की बीमारियाँ मौजूदा समय में सबसे ज्यादा देखने को मिल रही है, क्या कुछ इसके कारण है, क्या कुछ इलाज फिलहाल इस समय मौजूद है और किस तरह के जो इस क्षेत्र के अंदर नई जो चीजें सामने आई हैं इलाज से जुड़ी हुई, उन सभी चीजों को लेकर तमाम चर्चा जो है आज हम प्रदीप शर्मा जी के साथ करने वाले हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते सर।
सबसे पहले तो सर, oral जैसे ही आता है तो सबसे पहले आता है कि मुंह के संबंधित जो बीमारियां होती हैं वो इन दिनों सबसे ज्यादा पिछले कुछ सालों से सबसे ज्यादा देखने को मिली है। जानना चाहेंगे कि क्या कारण है और पहले ये जानना चाहेंगे कि कौन सी ऐसी बीमारियां हैं।
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल पे सबका धन्यवाद करना चाहूँगा। मैं आपके चैनल के माध्यम से आम जनता को ये बताना चाहता हूँ कि मुख का जो स्वास्थ्य है वो एक जनरल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको किसी भी तरह से नेग्लेक्ट ना करें। जैसे एक आम धारणा बनी हुई है कि लोग मुंह या दांत की बीमारियों को सिर्फ एक सामान्य बीमारी का हिस्सा मानते हैं और बहुत ज़्यादा सीवियर होने के बाद, सिम्टम बढ़ने के बाद किसी को रिपोर्ट करते हैं। कभी मुंह की बीमारियों के बारे में लोग अवेयर नहीं हो पाते, बल्कि अवेयरनेस इस सामाजिक जीवन में ज़्यादा बढ़ी है। मैं आपके माध्यम से ये बताना चाहूँगा कि जो स्पेशली मुंह की बीमारियां आजकल, जैसे टीथ के बारे में आप देखेंगे, लोग सबसे पहले रिपोर्ट करते हैं कि उसके दांत में कोई केविटी हो गई। जिसे आप केविटी बोलते हैं, वो एक्चुअल एक बैक्टीरियल infection होता है, जो हमारे मुंह में सामान्यतः ये बैक्टीरिया पाई जाती हैं। मुंह के स्वास्थ्य के बारे में अपन सोचते हैं कि आम धारणा लोगों में ये रहती है कि सबसे ज़्यादा जो बैक्टीरियल कॉलोनी है वो अपने मुंह में ही पाए जाते हैं। जैसे रिसर्च ये बताती है कि 700 तरह के विभिन्न प्रकार की बैक्टीरिया हमारे मुंह में रहते हैं। यदि किसी भी तरह का डिस्टर्बेंस उनके बायोलॉजिकल क्लॉक में होता है तो ये एक दूसरे को डिस्टर्ब करके मुंह में बीमारियां करती हैं। ये बीमारियां जब आगे बढ़ती हैं तो हर तरीके से शरीर के अन्य अंगों की बीमारियों को प्रभावित करती हैं, उनको बढ़ाती हैं। तो जो दांतों की बीमारियां हैं उसको आप नेग्लेक्ट नहीं करें।
अब दांतों की बीमारी से बात संबंधित अगर बात करते हैं doctor साहब, कौन सी ऐसी बीमारी है जो आमतौर पे अभी सबसे ज्यादा देखने को मिलती है, मेन जो बीमारियां हैं?
देखिए, सबसे पहले दांतों की बीमारियों के बारे में अपन बात करें तो दांत और मसूड़े की बीमारियां जो कॉमन रूप से पाई जाती हैं, दांत की बीमारी में केविटी के रूप में जैसे लोग पता करते हैं एक केविटी के रूप में कि हमारे फूड लॉजमेंट, खाना फंसने की समस्या दांतों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है।
हम्म।
जब वो खाना फंसते हुए सेंसिटिविटी के रूप में लोगों को ठंडा गर्म लगना किसी चीज़ के बारे में या दर्द होने लग जाता है, तब वो किसी भी विशेषज्ञ चिकित्सक के पास में सलाह लेने के लिए रिपोर्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो दांत के रूप में किसी भी ब्लैक स्पॉट या कोई भी कैविटी हो रखी हो, कोई खड्डा हो रखा हो, तो अपने को चेकअप करवाना चाहिए। ये एक बैक्टीरियल infection होता है जो सबसे पहले इनेमल, फिर डेंटिन, फिर पल्प टिश्यू तक पहुंचता है, जहां आपको ठंडा गर्म पेन और आगे फर्दर कोई infection हो सकता है। इसके बाद दांत के चारों ओर मसूड़े होते हैं। मसूड़ों में जैसे इन्फ्लामेशन, बहुत सारे लोगों के लाल रंग के मसूड़े बहुत ज़्यादा, उनमें कोई किसी तरह की सूजन हो जाती है मसूड़ों में, वो जिंजीवाइटिस होती है। जिंजीवाइटिस आगे चल के वो हड्डी की बीमारी में चेंज हो जाती है, जिसे हम आम भाषा में, विशेषज्ञ भाषा में पेरियोडोंटाइटिस कहते हैं कि दांतों की बीमारियां।
हम्म।
यदि वो अब दांतों की हड्डी को इन्वॉल्व करती है तो दांत हिलने लग जाते हैं, लूज होने लग जाते हैं। बहुत सारे पेशेंट आके रिपोर्ट करते हैं कि दांत हिलने लग गए। अ, उसके बाद हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन नहीं बचते। तो अ, सभी अ, आपके दर्शकों को मैं कहना चाहूँगा कि दांतों की बीमारियों को किसी भी तरह से नज़रअंदाज ना करें। अ,
doctor साहब, मैं बीच में टोकना चाहूँगा, आपने कुछ सिम्टम्स अभी बताए कि ठंडा गर्म लगना या फिर उसके बाद दांतों में अगर खाना फंस जाता है, आमतौर पर लोग इसे अवॉइड करना शुरू कर देते हैं। तो अगर अवॉइड करते हैं उसके बाद कितना खतरनाक हो सकता है ये?
बिल्कुल, आपने सही कहा कि लोग क्या सोचते हैं, दांत ही तो हैं, निकलवा देंगे। ऐसा नहीं होता। दांत आपके शरीर का अभिन्न अंग है। वो ईश्वर ने जिस तरह से क्रिएट किया हमारे माउथ में, अलग-अलग साइज के, अलग-अलग आकार के दांत हमारे मुंह में रहते हैं, आप देखते होंगे। यदि एक दांत का लॉस होता है तो उससे संबंधित समस्याएं आपको शुरू हो जाती हैं। जैसे अ, आपको स्पीच में प्रॉब्लम आएगी, जैसे आपको गेट कंट्रोल में प्रॉब्लम आएगी, जैसे आपको अपने जॉइंट में, टीएमजे जॉइंट जिसे कहते हैं, उसमें प्रॉब्लम आएगी आगे चल के। तो इन तरह की समस्याओं को आप नज़रअंदाज नहीं करें। जैसे ही दांत की कोई बीमारी infection को बढ़ाती है तो वो मसूड़े के द्वारा, हड्डी के द्वारा infection, ब्लड बोर्न infection जिसे बोलते हैं, वो अन्य तरह की सिस्टेमिक बीमारियों में आगे चल के बदल जाता है।
हम्म।
जैसे मैं आम भाषा में बताना चाहूँगा, हमारे देश में इस चीज़ की अवेयरनेस मरीज़ के लेवल पे ही नहीं, प्रोफेशनल लेवल पे भी अभी कम है। जैसे हमारे यहाँ डायबिटीज़ जो मधुमेह की बीमारी है वो बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट हो गई है। सब लोग घरों में मधुमेह की बीमारी जैसे डायबिटीज़ से ग्रसित होते हैं, वो इलाज लेते हैं, डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं होती। पर आप देखेंगे जो डायबिटीज़ है, अमेरिका या जो विकसित देश हैं, वहाँ डायबिटीज़ और जो फिजिशियन चेक कर रहे हैं वो डेंटिस्ट से पहले सलाह लेते हैं उस पेशेंट के बारे में कि oral कैविटी में कोई इनकी बीमारी तो नहीं है, बिकॉज़ जो इन्फ्लामेशन ब्लड बोर्न है वो डायबिटीज़ को बढ़ाएगा।
हम्म।
आपके मुंह में जो बीमारियां हैं वो डायबिटीज़ को आगे चल के बढ़ाती हैं।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि मुंह से अगर आ, अगर हम बात करें तो मुंह का जो कनेक्शन है वो और ऑर्गन्स के साथ भी है।
बिल्कुल आपने सही कहा। जैसे पीजीआई, एम्स बड़ी जगह आप देखेंगे तो कोई भी Heart के ऑपरेशन करने से पहले या किसी किडनी के ट्रांसप्लांट से पहले या कैंसर मरीज की रेडियोथेरेपी, आप कीमोथेरेपी स्टार्ट करने से पहले oral कैविटी का सबसे पहले एग्जामिनेशन करवाया जाता है विकसित देशों में।
हम्म।
हमारे यहाँ थोड़ा प्रचलन में कम है ये सारी चीज़ें, बिकॉज आपको एक छोटी सी चीज़ बताना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस, जैसे हृदय रोगी होते हैं, उनमें ज़्यादातर मरीजों में क्या पेसमेकर या सारी चीज़ें लगाई जाती हैं, किसी तरह का ग्राफ्ट लगाया जाता है या वॉल्व लगाए जाते हैं, वो सबसे ज़्यादा जो बैक्टीरिया है वो oral कैविटी में पाया जाता है, जो ब्लड के द्वारा, जिसे एक सिस्टम कहते हैं ब्लड बोर्न सिस्टम के द्वारा वो एंडोकार्डाइटिस कर सकता है। तो आपके मरीज के लिए एक नया संकट पैदा कर सकता है। आप जब भी कोई प्रोसीजर या किसी चीज़ को फॉलो करते हैं, किसी चीज़ को oral कैविटी पे सबसे पहले ध्यान दें।
अच्छा, Heart की बीमारी हो सकती है अगर आपको oral में समस्या है तो?
बिल्कुल हो सकती है। ये सारी चीज़ें कोरिलेटेड हैं, एक दूसरे से बाई डायरेक्शनल जुड़ी हुई हैं। किडनी की बीमारियां आप देखेंगे, सारी चीज़ें ट्रांसप्लांट के पेशेंट हैं, यदि मुंह में इन्फ्लामेशन ज़्यादा होगा, बॉडी में वो साइटोकाइंस, जिसे हम अपनी प्रोफेशनल लैंग्वेज में कहते हैं, और आप इसको ये कह सकते हो कि पूरे शरीर में सूजन पैदा करने वाले जो बैक्टीरिया हैं वो सब जगह अफेक्ट करते हैं।
हम्म।
जैसे आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहूँगा कि प्रेग्नेंट वुमेन, जो पुराने टाइम में अपने लोग कहते थे कि आप जो गर्भवती महिलाएं हैं वो दांतों के लिए नमक के कुल्ले बताए जाते थे, उनको सारी चीज़ें बताई जाती थी, उनके मुंह में और दिनों से ज़्यादा सूजन रहती है।
हम्म, हम्म।
वो क्या होता है, ब्लड बोर्न, यदि उनके मुंह में बीमारियां ज़्यादा रहेंगी तो प्रेगनेंसी के दौरान भी प्री टर्म बेबी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, सारी रिसर्चेज जो बहुत से लोगों को नहीं पता होता। ये प्रेग्नेंट वुमेन, गर्भवती जो महिलाएं हैं, उनके मुंह का स्वास्थ्य ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए होता है कि आप कोई भी procedure during procedure during pregnancy नहीं कर सकते, पर जो बीच में सेकंड ट्राइमेस्टर होता है वो सेफ होता है इसके लिए, प्रोसीजर के लिए। तो आप अपना हेल्थ चेकअप ड्यूरिंग प्रेगनेंसी सबसे पहले इनिशियली करवाएं कि मसूड़े की बीमारियां सबसे ज़्यादा गर्भवती महिलाओं में पाई जाती हैं।
बिल्कुल doctor साहब हमने बात की मस, मसूड़ों की, दांतों की, गर्भवती महिलाओं की भी हमने बात कर ली। छोटे बच्चों की अगर बात करते हैं तो oral संबंधित जो परेशानियाँ हैं आजकल छोटे बच्चों में भी बहुत देखने को मिल रही है।
अवेयरनेस के बाद छोटे बच्चों में आजकल बीमारियाँ ज़्यादा बढ़ी हैं। उसका मेन रीज़न जो मैं मानता हूँ वो अपनी लाइफस्टाइल और अल्टरेशन ऑफ द फूड है। जो बच्चों में अपन देखते हैं बचपन में सिक्स मंथ्स पे पहला टीथ आता है, जो नॉर्मल टीथ जिसे कहते हैं। कई बच्चों में, लाखों बच्चों में एक बच्चे में बचपन के समय भी टीथ पाए जाते हैं, वो अनयूजुअल होते हैं। उन टीथ्स को तुरंत एक्सट्रैक्ट करवा दिया जाता है, जिन्हें नियोनेटल या नेटल टीथ कहते हैं अपन। पर जो पहला टीथ आता है बच्चे में सिक्स मंथ पे, उसी दिन से उसकी oral हेल्थ इम्पोर्टेंट, बहुत इम्पोर्टेंट हो जाती है। बल्कि मैं कहूँगा कि जन्म के समय से ही, है ना, बच्चों के oral हेल्थ का विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि उसके मुँह का सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपके चैनल के माध्यम से जो मैं बता रहा हूँ कि मुँह का स्वास्थ्य बच्चे के लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जो उसकी ग्रोथ है वो दांत पे टिकी हुई है, कि जब दांत की अच्छी ग्रोथ होगी तो ही अपनी मसूड़े, जो अपने जबड़े की हड्डियां हैं दोनों, मैक्सिला और मैंडिबल, उसकी ग्रोथ अच्छी होगी, उसका जो शेप है वो ओरिजिनल शेप आएगा।
हम्म।
लोग इसको सोचते हैं कि टीथ नहीं आए, सारी चीज़ें, टीथ जल्दी नहीं, जल्दी गिर गए या बाद में गिरेंगे, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इन चीज़ों को विशेष ध्यान रखें।
कई बार बच्चों में doctor साहब ये ये भी होता है कि दूध के दांत जब टूट जाते हैं तो आने में काफी वक्त लग जाता है उन दांतों को।
बिल्कुल, दूध के दांत गिरने और नए दांत आने का एक एक फिक्स समय होता है, तो हमें दूध के दांत उतने ही इम्पोर्टेंट होते हैं, जैसे 12 साल तक दूध के दांत चलते रहते हैं और नए दांत परमानेंट टीथ आते जाते हैं बच्चों में। जब बच्चा छः महीने का होता है, छः साल तक उसके दूध के दांत पूरे आ जाते हैं, छः साल से 12 साल तक दूध के दांत और परमानेंट टीथ साथ साथ रहते हैं। तो दूध के दांत यदि जल्दी गिर गए तो नीचे से इरप्शन फोर्स, जो नए दांत आने के लिए जो फोर्स चाहिए वो नहीं हो पाता उतना, तो हड्डी की ग्रोथ भी नहीं हो पाती। तो टीथ आने में जो टीथ आएंगे वो आड़े तिरछे जैसे टीथ जिसे कहते हैं वो प्रॉब्लम करते हैं। उसके जबड़े की पूरी ग्रोथ नहीं होने की वजह से पूरे टीथ आने में स्पेस नहीं मिल पाता दांतों को, तो आगे चल के वो बच्चों में बहुत प्रॉब्लम करते हैं। बच्चों की स्पीच में प्रॉब्लम आती है, बच्चे तुतलाते हैं, बच्चों का तालू है वो गहरा हो जाता है।
हम्म।
इन चीज़ों पे विशेष ध्यान रखना है। अब मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहूँ कि बच्चों में ये बीमारियाँ बढ़ी क्यों?
हम्म।
इसका सबसे बड़ा कारण है जंक फूड्स। आप बिना समय, बिना सोचे समझे उसकी एज के अकॉर्डिंग जो हम खाना खिला रहे हैं बच्चों को, जो आजकल फाइब्रस फूड को हमने घटा दिया है और जंक फूड को बढ़ा दिया है। ये स्टिकी फूड ज़्यादा समय तक बच्चों के माउथ में रहता है, उस वजह से जो बैक्टीरिया नॉर्मल थे, हेल्दी बैक्टीरिया जो माउथ में थे, उनका अल्ट्रेशन होके जो पैथोलॉजिकल बैक्टीरिया जो अपने मुंह की अंदर बीमारियां करते हैं वो बढ़ जाती हैं। आजकल अपन देखते हैं पेसिफायर्स यूज़ करते हैं, उनके साथ हनी, शहद लगा के दे देते हैं। ये सारी चीज़ें बिल्कुल ना करें। 12 महीने से कम के बच्चे में कभी भी शहद का यूज़ नहीं करना चाहिए। ये पेसिफायर्स हैं वो अलोन यदि आपको यूज़ करना पड़े तो बिना किसी शहद और उसके यूज़ करना चाहिए।
बिल्कुल, ये सभी बातें हुई, लेकिन अभी हाल ही में पिछले कुछ सालों में oral की हमने जैसे बात की, गर्भवती महिलाओं की बात की, बच्चों की बात की, लेकिन oral कैंसर एक सबसे बड़ी समस्या बनता जा रहा है।
बिल्कुल, आप यूरोपियन कंट्रीज़ और भारत की यानी एशिया कॉन्टिनेंटल को जब कंपेयर करेंगे तो यूरोपियन कंट्रीज़ में lung cancer is the most prevalent cancer है, पर इंडिया में oral कैंसर मोस्ट प्रिविलेंट है। इसका एक बेसिक रीज़न है अपना सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस और जो प्रिविलेंस है अपने यहाँ टोबैको च्यूअर्स और जो स्मोकिंग के अन्य जो साधन हैं वो बड़े सस्ते रूप से उपलब्ध हैं सब जगह, सारी जगह, और अवेयर नहीं है लोग कि सब लोगों में यहाँ एक मिथ्या है कि वो तो 20 साल से ये बीड़ी सिगरेट पी रहा है, उसके कुछ नहीं हुआ।
हम्म।
आप सबको ये बताना चाहूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि हर व्यक्ति का जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट अलग-अलग होता है, कि इस मिथ्या में नहीं आए कि उसने 10 बार, 10 बार दिन में सिगरेट पीता है, मैंने तो एक बार ही पी है तो इससे क्या कैंसर हो जाएगा। हर व्यक्ति में ये रिस्क फैक्टर है, ये कोज नहीं है, डायरेक्ट रिलेटेड नहीं होता। टोबैको रिस्क फैक्टर है जो 20 से 30% कैंसर होने की गति को आपके शरीर में बढ़ा देता है और ये कैंसर करेगा ही करेगा डेफिनेटली। पुराने समय में आप लोगों को कंपेयर करेंगे तो टोबैको के जो साधन थे, हमारे यहाँ हुक्का पिया जाता था या चिलम पी जाती थी तो उसके नीचे कपड़ा लगाते थे, आप देखते हैं गीला कपड़ा, तो उस वो काला हो जाता था, वो गीला कपड़ा कार्बन्स को सोखता था उन लोगों के लिए।
हम्म। गीला कपड़ा लगाते थे।
उन लोगों को साइंस का पता नहीं होगा बट उनकी साइंस ज़्यादा अपने से डेवलप्ड थी। आप हुक्का पीते थे तो उसमें एक पानी भरा जाता था, तो हुक्के के दो कार्बन पार्टिकल्स होते हैं जो टोबैको के थे, आने के बाद वो नीचे बैठ जाते थे। इसका मतलब ये नहीं कि आप हुक्का चिलम पिए। मेरा यस यस अब टोबैको का लोग क्या कंपेयर करके चीज़ों में ऐसे एक तरह से कुतर्क करके उस चीज़ को ज़्यादा बढ़ावा देते हैं।
बिल्कुल, मैं यही कहना चाह रहा था कि आप ये
मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि oral हेल्थ के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है वो no to tobacco in any form. आप किसी भी फॉर्म में यदि टोबैको यूज़ करते हैं तो उसको छोड़िए, बिकॉज oral कैंसर के केसेस इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गए। उसका बहुत बड़ा रीज़न है कि अपने यहाँ टोबैको चेविंग फॉर्म में जो बढ़ रहा है वो लगातार करने से oral म्यूकोजा की जो एक लिमिटेशंस होती है वो चेंज हो जाती है oral म्यूकोजा, और oral सब म्यूकस फाइब्रोसिस जो प्री कैंसरस लीजन है कि आपने लोगों को देखा होगा कि उनके जबड़े खुलते नहीं है।
क्या मतलब क्या सिम्टम्स होते हैं इसके?
उनके सबसे बड़ा सिम्टम होता है कि आदमी जब रिपोर्ट करता है तो उसका मुंह नहीं खुलता कि मेरा आजकल मुंह कम खुल रहा है। तो जब ये ऐसे ओपीडी में या किसी जगह फिजिशियन या किसी जगह रिपोर्ट करते हैं ऐसे पेशेंट, तो इनको भी प्रोफेशनल doctors को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, बिकॉज 6 से 12 महीने बाद वो कैंसर में चेंज होने वाली चीज़ है।
तो ऐसे पेशेंट को बचाया जा सकता है। oral सबम्यूकस फाइब्रोसिस के जो पेशेंट होते हैं उनके अ, अंदर की म्यूकोजा जो अपन गाल के अंदर का हिस्सा जिसे कहते हैं मुँह के अंदर, वो क्या स्टिफ हो जाती है, बैंड बन जाते हैं उसमें।
हम्म।
उन बैंड में हम कई तरह के इंजेक्शन लगाते हैं, कई तरह के सर्जिकल प्रोसीजर्स होते हैं, जिनकी वजह से उनकी हैबिट को सुधार के उनको कैंसर में चेंज होने से बचाया जा सकता है।
क्या कुछ अ, ये बात की हमने बीमारियों की, सारा सब कुछ, किस तरह अ, दाँतों से संबंधित अगर अ, इलाज की बात करें तो पिछले कुछ सालों में किस तरह के बदलाव आए हैं, किस तरह की एडवांस टेक्नोलॉजी आई है, उस पर भी चर्चा करते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। अभी अ, अपन डेंटल साइंस की बात करें दंत विज्ञान में जिसमें बहुत सारे बदलाव आए हैं। पहले अ, पुराने टाइम के अकॉर्डिंग मशीनों में, टेक्नोलॉजी में, सारी चीज़ों में कि अ, डायग्नोस करने में या किसी का ट्रीटमेंट करने में ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है कि आप ये देखेंगे कि टीएमजे के जो पेशेंट्स होते हैं वो न्यूरोलॉजिस्ट के पास रिपोर्ट करते रहते हैं कि सर दर्द हो रहा है। तो अपन जब तक कोई ऑर्गेनिक कोज या ब्रेन में या कोई बॉडी में नहीं हो, तो हमें oral कैविटी को भी चेक करना चाहिए उसका खुलवा के कि उसकी अनयूजुअल बाई हैबिट तो नहीं है।
हम्म।
जैसे आप स्ट्रेस में कोई पेशेंट होता है तो उसके ब्रक्सिज्म सारी चीज़ें होती हैं। तो आजकल जो एडवांसमेंट आ गए, हम oral कैविटी के द्वारा उसकी जो टीएमजे को रिलैक्स करने के लिए, सारी चीज़ें करने के लिए, जैसे दांतों की बीमारियों में आप रेस्टोरेशन, इलाज करना, ये मशीनें, ये सारी चीज़ें हमारे लिए हैं, मरीजों के लिए नहीं होती। पर जो एडवांसमेंट है, जो मेन एडवांसमेंट्स आप बात करेंगे कि सिस्टमिक बीमारियाँ जो हम मुँह से ठीक कर सकते हैं, जैसे लोग खर्राटे लेते हैं रात को, मुँह से सांस ले रहे होते हैं, उनके तालू में, उनके नाक में, कान में बहुत सारी बीमारियाँ, प्रॉब्लम हो सकती हैं।
हम्म।
ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जो रात को एक गंभीर बीमारी है जिसमें मरीज का सांस तक रुक सकता है, उसके लिए हम डिवाइस बनाते हैं। आजकल आपने कोरोना में जैसे देखा था कि लोगों के जबड़े निकाल दिए गए, फंग ब्लैक फंगस एक बीमारी थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
उस पे भी अपन चर्चा करनी चाहेंगे कि आपके माध्यम से लोगों को ये पता चले कि ब्लैक फंगस बीमारी बेसिकली क्यों हो गई, इतनी प्रिवेलेंट क्यों रही। जैसे ये कोरोना की बीमारी में इम्यूनिटी जैसे पेशेंट्स की डाउन रही, अ, दवाइयों के रूप में स्टीरॉइड्स भी यूज हुए, कुछ एंटीवायरल ड्रग्स भी यूज हुई, इम्यूनिटी और सप्रेस हो जाती है। हमारी oral कैविटी में बेसिकली क्या है कि बंद रहती है, अपन नाक से सांस लेते रहते हैं, एनारोबिक इन्वायरमेंट ज़्यादा होता है जो बैक्टीरिया होते हैं।
हम्म।
पर जैसे ही ऑक्सीजन, जो ऑक्सीजन डिपेंडेंट पेशेंट रहे, उनके मुंह में ऑक्सीजन डायरेक्ट जा रही थी, एरोबिक इन्वायरमेंट जो क्रिएट हुआ स्टीरॉइड्स की वजह से, तो उन पेशेंट्स में जो अपन देखते हैं कि ब्लैक फंगस ज़्यादा हुआ जिनके सिस्टमिक बीमारियां ज़्यादा थी, जैसे डायबिटीज़। डायबिटीज़ में क्या होता है, oral कैविटी में बैक्टीरिया और हड्डी की बीमारी ज़्यादा होती है, तो जो ल्यूजन्स जो चीज़ें थी उसमें सेकेंडरी फंगल infection होने के चांस बढ़े उन लोगों के।
हम्म।
तो इन चीज़ों पे विशेष ध्यान रखना है कि किसी भी प्री यानी सिस्टमिक ट्रीटमेंट को करने से, ऑपरेशन प्लान करने से पहले आप अपनी oral कैविटी को ज़रूर चेक करवाएं।
बिल्कुल, अ, ये थे आज हमारे साथ अ, doctor Pradeep Sharma, oral संबंधित जो बीमारियां हैं उसको लेकर आज हमने हमारे जो कार्यक्रम है सेहतनामा में उसे लेकर चर्चा की। आगे भी हम आपके लिए इस तरह के कार्यक्रम लेकर आएंगे स्वास्थ्य से जुड़े हुए, लेकिन फिलहाल आप बने रहिए The Nagari News के साथ। नमस्कार।